नमस्कार, आज हम बात करेंगे कि ध्यान के समय आपकी श्वास की गति कैसी होनी चाहिए और साथ ही बात करेंगे एक विशेष प्राणायाम की, जिसको अगर आप ध्यान से पहले करते हैं तो आप ध्यान में बहुत गहरे प्रवेश करने लग जाते हैं। और साथ ही बात करेंगे एक ऐसी ध्यान की विधि की जिसमें आप ये समझ पाएँगे कि किस प्रकार आपको अपने अटेंशन को, अपने ध्यान को श्वासों पर लगा कर रखना है। खैर, जैसे कि आप जानते ही हैं कि चाहे योग हो चाहे ध्यान हो, दोनों में ही श्वास का बहुत महत्व है। और जब हम ध्यान में बैठते हैं तो ध्यान के समय जो क्वालिटी हमारी श्वास की होगी, ठीक वही क्वालिटी हमारी ध्यान की भी होगी। अगर आपका श्वास ध्यान के समय शांत होगा, संतुलित होगा, एक रिदम में होगा, तो उससे आपका मन भी रिदमेटिक हो जाएगा, आपका मन भी शांत हो जाएगा, जिससे कि आपका ध्यान गहरे लगना शुरू हो जाएगा। लेकिन अगर ध्यान के समय आपकी श्वास उथली रही, असंयमित रही, अगर वो सही तरीके से नहीं चल रही होगी, तो उससे आपका मन अशांत बना रहेगा, जिससे कि आप ध्यान में भी गहरे नहीं जा पाएँगे। आपको मालूम है हमारी जो ब्रीदिंग है वो हमारे मन, बुद्धि, भाव, इन तीनों चीजों से जुड़ी हुई है। अगर हमारा श्वास पर नियंत्रण होगा तो हम अपने मन, बुद्धि, भाव पर भी नियंत्रण कर पाएँगे। लेकिन अगर हमारा श्वास पर नियंत्रण नहीं होगा तो हमारे मन, बुद्धि, भाव भी नियंत्रण से हमारे बाहर रहेंगे। उदाहरण के लिए मान लीजिए कि आपकी श्वास अनियंत्रित हुई पड़ी है, आपकी श्वास तेज चल रही है। क्यों तेज चल रही है? क्योंकि आपके मन में क्रोध उठ रहा है। जब भी आपके मन में क्रोध उठेगा तो आपकी सांस की गति तेज हो जाएगी। अब ऐसी स्थिति में जब आपकी श्वास की गति तेज चल रही है तो क्या आप अपने मन बुद्धि का सही तरीके से इस्तेमाल कर पाएँगे? नहीं कर पाएँगे, क्योंकि ऐसी स्थिति में जब आपकी श्वास तेज चल रही है और मन में क्रोध है तो आपका मन और बुद्धि छिटक के आपसे दूर चला जाता है। तभी तो हम क्रोध के अंदर ऐसे फैसले कर लेते हैं, ऐसे एक्शन कर देते हैं जिसके लिए फिर हमें बाद में पछताना पड़ता है। जब गुस्सा ठंडा हो जाता है और बुद्धि वापिस आती है, फिर हमें पश्चाताप होता है कि ये मैंने क्या कर दिया। लेकिन जिस वक्त एक्शन कर रहे थे उस वक्त बुद्धि आपसे दूर छिटक जाती है, आपके, आपका मन, आपका विवेक आपसे दूर चला जाता है, जिससे कि आपकी बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है और आप कोई गलत कार्य कर बैठते हैं क्रोध में। तो इस प्रकार हमारे, जो श्वास है अगर वो अनियंत्रित हो जाए, हमारे कंट्रोल बाहर हो जाए, तो हमारे मन को, बुद्धि को और भावों को हर लेती है। उदाहरण के लिए जब भी आप तनाव में होते हैं और क्रोध में होते हैं, काम वासना के ज्वर में होते हैं, ईर्ष्या में होते हैं, जेलसी में होते हैं, नेगेटिविटी में होते हैं, टेंशन में या तनाव में होते हैं, तो इन सभी स्थितियों में आपकी जो श्वास है वो उथली हो जाती है और आपकी जो एनर्जी है उस मोमेंट में तेजी से खोने लग जाती है। आप अशांत हो जाते हैं और आपकी शारीरिक और मानसिक शक्तियों का तेजी से विघटन होने लगता है। और अगर आपका ये पैटर्न लंबा चलता रहे, अगर आप दिन में 10 बार 20 बार इसी प्रकार से क्रोध करते रहें, टेंशन लेते रहें और अपनी ब्रीदिंग का पैटर्न आपका उथला होना शुरू हो जाए, श्वास तेज चलने लग जाए, तो आपको विभिन्न प्रकार के रोग और परेशानियां भी घेरने लग जाती हैं। आपको विभिन्न प्रकार की मानसिक परेशानियां होनी शुरू हो जाती हैं और लॉन्ग टर्म में इससे आपकी उम्र भी घटनी शुरू हो जाती है। लेकिन इससे विपरीत यदि आपकी श्वास लंबी, गहरी और रिदमेटिकल हो, एक अच्छे ढंग से अगर आपकी श्वास चले, तो उसी अनुपात में आप शांत होते चले जाएंगे, विश्रामपूर्ण होते चले जाएंगे, आपकी एनर्जी का लीकेज होना बंद हो जाएगा, आपकी ऊर्जा का अपव्यय बंद हो जाएगा और आपकी एनर्जी रिस्टोर होनी शुरू हो जाएगी और आपके अंदर ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ने से आपकी हेल्थ इंप्रूव होनी शुरू हो जाएगी और लॉन्ग टर्म में आपकी एज भी बढ़नी शुरू हो जाएगी। ऐसा क्यों होता है हमारे साथ कि कभी हमारी श्वास तेज हो जाती है, कभी धीमी हो जाती है? ये हमारे आसपास के वातावरण के कारण भी होता है। आपने देखा होगा जब भी आप घर में विश्रामपूर्ण बैठे होते हैं, शांत होते हैं, या जब आप सो रहे होते हैं तो आपकी श्वास भी शांत होती है। तब आपकी श्वास एक खास रिदम में लंबी और गहरी और प्रसादपूर्ण तरीके से चलती है। लेकिन जब आप मार्केट में निकलते हैं, ऑफिस में जाते हैं, अपनी दिन भर भाग दौड़ करते हैं, आपाधापी में जीवन की पड़ जाते हैं और जल्दबाजी में रहते हैं, बेचैनी में रहते हैं और बहुत सी तनाव, तनावों और चिंताओं के कारण आपकी जो फिर श्वास है वो उथली होनी शुरू हो जाती है, डिस्टर्ब होनी शुरू हो जाती है। लेकिन जब आप विश्रामपूर्ण होते हैं तो आपकी श्वास धीमी और रिलैक्स होनी शुरू हो जाती है। तो हमें क्या करना है, हमें अपने श्वास को बदलना है, क्योंकि अगर हमारे जो इमोशंस हैं, हमारे अगर श्वास को बदल देते हैं, जैसे कि क्रोध, अहंकार वगैरह, टेंशन वगैरह, अगर ये इन, इन इमोशन से यदि हमारी ब्रीदिंग चेंज हो सकती है तो फिर हम अपनी ब्रीदिंग से अपने इमोशन को भी चेंज कर सकते हैं। वाइस वर्सा भी पॉसिबल है, दूसरी तरफ से भी पॉसिबल है। तो जब भाव श्वास को बदल देते हैं तो फिर श्वास से भाव को भी बदला जा सकता है। वो कैसे बदला जा सकता है? इस प्रकार यदि आप अपने ब्रीदिंग से यदि अपने इमोशन को बदल देंगे तो आपका मन, आपकी बुद्धि, आपके भाव आपके कंट्रोल में आने शुरू हो जाएंगे और आप पावरफुल होने शुरू हो जाएंगे। तो कैसे उसको करना है, उसके लिए अब हम विधि की बात करते हैं, ध्यान की एक विधि की बात करते हैं और एक प्राणायाम की एक विधि को बात करते हैं। जब आप इस प्राणायाम को करेंगे, इस मेडिटेशन को रेगुलर करेंगे तो आप महसूस करेंगे कि धीरे धीरे आपके जो मसल्स में अकड़ाहट पैदा होनी शुरू हो गई थी, टेंशन पैदा होनी शुरू हो गई थी, वो मसल्स आपके रिलैक्स होने लग जाएँगे और आपकी जो ब्रीदिंग है वो इजी हो जाएगी और आपकी ब्रीदिंग रिलैक्स होकर धीमी और गहरी हो जाएगी। और आपके जो विचार हैं, जो इस पहले बहुत तेज़ी से चल रहे थे, वो आपके विचार शांत होकर मन प्रसन्न हो जाएगा और मन स्थिर हो जाएगा। तो कैसे आपको इस ध्यान को करना है? सबसे पहले आप अपने ध्यान कक्ष में ध्यान मुद्रा में बैठ जाएँ, कमर सीधी, गर्दन सीधी, दोनों हाथों को ज्ञान मुद्रा में बनाकर अपने घुटनों पे रखें और जब आप ध्यान मुद्रा में बैठ जाएँ आराम से, बिल्कुल रिलैक्स हो जाएँ, फिर सबसे पहले आप क्या करें, दस बार ज़ोर ज़ोर से नाक से सांस भरें और मुँह से छोड़ दें, यानी कि फोर्स से एक थोड़ा ताकत लगाकर आपको लंबी गहरी नाक से सांस को भरना है और मुँह से छोड़ देना है। लगभग दस बार आप ऐसा करें, नाक से सांस भरें और मुँह से छोड़ें। इससे क्या होगा, इससे आपकी जो बॉडी की जो टेंशन है उस वक्त खासकर वो रिलीज हो जाएगी। और दूसरी बात आपको याद रखनी है कि जब भी आप ध्यान करें और जब आपका ध्यान शुरू हो जाए तो कुछ बातों का आपको ध्यान रखना है, क्योंकि हमारा ध्येय है इस मेडिटेशन के अंदर कि आपकी श्वास की गति को धीमा, लंबा, गहरा और रिदमेटिक किया जाए, ताकि आपका मन भी शांत हो जाए और आप ध्यान में गहरे प्रवेश कर जाएँ। लेकिन कैसे होगा, आपको क्या करना है, जब भी आप ध्यान में बैठे होंगे तो आपको उन चीजों से बचना है जो चीजें आपके ध्यान में श्वास की गति को डिस्टर्ब करती हैं। उदाहरण के लिए जब आप ध्यान में बैठेंगे तो कुछ विचार आ सकते हैं, आप बाहर से तो आँखें बंद कर ली हैं, लेकिन अब अंदर जो आपके विचार चल रहे हैं वो आपको क्रोध पैदा कर, करा सकते हैं कि आप विचार करते करते अगर कोई क्रोध का विचार करने लग जाएँगे तो फिर जो श्वास की गति आपकी शांत हो रही थी वो फिर बिगड़नी शुरू हो जाएगी। या अगर ध्यान के दौरान अगर आपको कोई काम वासना का विचार आ गया तब भी आपकी श्वास की गति बिगड़ जाएगी। तो कहने का मतलब है आपने ध्यान के दौरान कोई उत्तेजित विचारों को नहीं करना है, ऐसे थॉट्स माइंड में नहीं ला, लाने हैं जो आपको एक्साइटेड करें। क्यों? क्योंकि आपको अपनी श्वास की गति को शांत करना है। तो पहली बात, उत्तेजित विचार मत करें जब आप ध्यान में उतर जाएँगे। दूसरी बात, ऐसे वातावरण में बैठें जहाँ बिल्कुल शांति हो, क्योंकि अगर बाहर कोई अशांत वातावरण होगा, कोई आवाजें आएँगी किसी किसी प्रकार की, तो आप इरिटेट होंगे, और जब आप इरिटेट होंगे तो क्या होगा, आपको फिर गुस्सा आएगा कि ये शोर क्यों हो रहा है, मैं यहाँ ध्यान कर रहा हूँ। तो ऐसी स्थिति को उत्पन्न ही ना होने दें, वरना इससे भी आपकी श्वास की गति बिगड़ जाएगी और आपका ध्यान भंग हो जाएगा। और तीसरी बात, आपको क्या करना है, आप बिल्कुल स्थिर रहना है, आपको ज़्यादा हिलना डुलना नहीं है, क्योंकि अगर आप ध्यान के दौरान अपने शरीर को बार बार हिलाएँगे तो उससे भी श्वास की जो एक रिदम बननी शुरू होती है वो डिस्टर्ब हो जाती है, हिल जाती है और फिर ध्यान डिस्टर्ब हो जाता है। तो इन तीन चीज़ों का ध्यान रखना है जिस वक्त आप ध्यान में बैठे, उत्तेजित विचारों को नहीं करना है, वातावरण को शांत बना के रखना है और अपनी बॉडी को भी स्टेबल रखेंगे। इसके अलावा एक चीज और आपको ध्यान रखनी है कि ध्यान के दौरान कई बार बीच-बीच में आपको इन्हीं विचारों के कारण, इमोशंस के कारण आप विभिन्न प्रकार की क्रियाएं करने लग जाते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपको क्रोध का कोई विचार आ गया ध्यान के दौरान, तो आप अपने टीथ को क्लेंच करने लग जाएंगे, अपने दांतों को भींच रहे होंगे। उससे क्या होगा, आपकी बॉडी की जो रिलैक्सेशन है वो डिस्टर्ब हो जाएगी। और कई बार आप क्या करेंगे, अगर विचार ज़्यादा आ रहे हैं तो उनसे परेशान होकर आप अपनी आंखों को टाइट कर लेंगे, आंखें जोर से भींच लेंगे या दिमाग की नसों को टाइट कर लेंगे। कई बार आप अपनी जीभ को पीछे खींच लेते हैं या कई बार आप अपने किसी भी मसल्स को टाइट कर देते हैं। तो ये आपको नहीं करना है, इससे भी आपकी श्वास सहज नहीं हो पाएगी। तो बीच-बीच में जब आप ध्यान कर रहे हो, आप अपनी बॉडी को ऑब्जर्व करते रहें कि कहीं आपने किसी मसल को टाइट तो नहीं कर रखा है। अगर आप पाएं कि मैंने कहीं शरीर को खींचा हुआ है तो उसे वहां से ढीला छोड़ दें। अब अगली बात, अब आपको क्या करना है, जब आप आराम से बैठ जाएंगे ध्यान में और ध्यान शुरू करने लगेंगे तो पहले 10 मिनट के लिए आपको एक विशेष प्राणायाम करना है। इस प्राणायाम को करने से आपकी आपकी जो श्वास है वो एक ऐसे रिदम में आ जाएगी कि आपका माइंड एकदम से रिलैक्स हो जाएगा। कैसे इसको करना है, जैसे कि आपको मालूम है कि हमारे श्वास की चार क्रियाएं हैं। इनहेल, पहले हम सांस को भरते हैं, फिर सांस को जब भरते हैं तो कुछ सेकंड के लिए, एक दो तीन सेकंड के लिए श्वास अंदर रुकती है, यानी कि हम होल्ड करते हैं। फिर एक्सहेल, यानी कि श्वास को छोड़ते हैं, और फिर एक दो तीन सेकंड के लिए श्वास बाहर रुकती है। यानी कि हमारे हम केवल श्वास को लेते छोड़ते नहीं है, बल्कि श्वास को लेने के बाद और श्वास को छोड़ने के बाद कुछ सेकंड के लिए श्वास रुकती भी है। तो कुल मिला के चार क्रियाएं हो गई, inhale, hold in, exhale and hold out. तो आपको क्या करना है, इन चार क्रियाओं पे अपना ध्यान लगाना है इस प्राणायाम में, और इन चारों क्रियाओं को इक्वल सेकंड्स में करना है। उदाहरण के लिए मान लीजिए जब आपकी सांस अंदर जाए तो आपने मन ही मन तीन काउंट करना है, यानी कि जब तक आपकी तीन काउंट कंप्लीट नहीं होगी, वन टू थ्री, मन ही मन ऐसे काउंट करना है, तब तक आप इनहेल करते रहेंगे, सांस भरते रहेंगे। फिर सेकंड स्टेप में आप अपनी सांस को अंदर रोक लेंगे।
अब आपको थ्री सेकेंड के लिए ही, तीन सेकेंड के लिए ही सांस को अंदर रोक के रखना है सहजता के साथ। फिर आप एक्सहेल करेंगे, फिर से थ्री काउंट एक्सहेल करेंगे और फिर जब एक्सहेल कर लेंगे तो थ्री सेकेंड ही सांस को बाहर रोक कर रखेंगे। ये चारों चीजें आपको बार बार रिपीट करनी है। Three count inhale, three count hold in, three count exhale and three count hold out. तो इस प्रकार लगातार इसी बहाने आपका श्वास पे ध्यान भी टिका रहेगा, एकाग्रता भी बनी रहेगी और आपके अंदर एक रिदम क्रिएट होना शुरू हो जाएगा। अगर आपको लगे कि ये थ्री काउंट आपके लिए कम है तो आप इसे फोर भी कर सकते हैं, फाइव भी कर सकते हैं। इवन जब आपका प्रैक्टिस बढ़नी शुरू हो जाए, आपकी श्वास लंबी होनी शुरू हो जाए तो आप टेन तक भी कर सकते हैं, लेकिन वो बहुत बाद की बात है। शुरुआत आप तीन या चार से करें। तो जब इस प्रकार आप अपने प्राणायाम को करेंगे तो इससे आपकी जो श्वास है वो एक रिदम में आनी शुरू हो जाएगी। तो जब आपकी श्वास एक रिदम में आनी शुरू हो जाएगी तो आपके अंदर एक भरपूर मात्रा में शक्ति उठनी शुरू हो जाएगी, क्योंकि जब भी कोई चीज रिदमेटिकल होती है तो उससे एक फोर्स जनरेट होना शुरू हो जाती है। उदाहरण के लिए मैं आपको बताऊं कि जब भी कोई फौज की टुकड़ी मार्च करती है सड़क पर और रास्ते में अगर पुल आ जाए तो फिर वो इकट्ठे मार्च करते हुए नहीं चलते हैं, फिर वो छितर जाते हैं। क्यों? क्योंकि अगर वो पुल के ऊपर भी मार्च करते हुए चलेंगे, एक ही टाइम पे पैर को उठाएंगे, एक ही टाइम पे हजारों फौजी अगर पुल पे पैर को पटकेंगे तो वो एक रिदम जनरेट हो जाता है। उस रिदम में इतनी पावर पैदा होगी कि वो पुल उसके दबाव से गिर भी सकता है। तो रिदम में, लयबद्धता में इतनी ताकत है। तो जब आप इस प्राणायाम को भी इस रिदम के साथ करेंगे तो आपके अंदर इस प्राणायाम को करने से इतनी ऊर्जा जनरेट होगी कि आपके, आपकी जो कुंडलिनी शक्ति है उससे जागृत होनी शुरू हो जाएगी और आपके अंदर जो एक्सेस एनर्जी जो ये पैदा होगी इससे आपको ध्यान में जाने में भी हेल्प होगी। तो 10 मिनट तक लगभग आपने इस प्राणायाम का अभ्यास करते रहना है। जब 10 मिनट कंप्लीट हो जाएं फिर आपने इस प्राणायाम के बाद अब ध्यान में उतरना है। ध्यान अब शुरू होगा, ये आरंभिक अवस्था थी। अब आपको 30 मिनट्स के लिए किसी प्रकार के श्वास को बदलना नहीं है, उसको नेचुरल तरीके से चलने देना है। अब जो रिदम उसका क्रिएट हो गया इस प्राणायाम के द्वारा, उस रिदम को ही आपने देखना है, उसको महसूस करना है। अब श्वास को बदलना नहीं है, श्वास को सहज छोड़ दें, चाहे वो जैसी भी चल रही है, उसकी चिंता नहीं लेनी है, और फिर मात्र उसको देखना है। अब आप इसको सिर्फ देखते रहेंगे, श्वास अंदर गई, श्वास बाहर आई। चाहे तो आप कोई एक पॉइंट चुन सकते हैं, नाक के दोनों छिद्रों पे अपना ध्यान रख सकते हैं या अपने नाभि पे अपना ध्यान रख सकते हैं। जहां भी आपको लगे वहां पर आप अपना ध्यान टिका के बस श्वास को देखते रहेंगे, देखते रहेंगे। और याद रखें, आपको श्वास के बिल्कुल साथ साथ चलना है, ये नहीं कि आगे पीछे चल रहे हैं। जैसे आपकी सांस अंदर गई तो आप भी उसके साथ साथ ही अंदर जाएं, और जैसे ही वो श्वास रुकी उसके साथ आप भी रुक जाएँ, दो तीन सेकंड के लिए रुकेगी। फिर श्वास बाहर निकली तो उसके साथ साथ आप भी बाहर आए, फिर श्वास कुछ सेकंड के लिए रुकी तो आप भी रुक जाएँ। इस प्रकार इन चारों क्रियाओं के साथ आप श्वास को देखते रहें और जैसे जैसे आप श्वास के प्रति सजग होंगे तो आपके श्वास के प्रति अवेयर होने के कारण ही वो और भी ज्यादा लयबद्ध होनी शुरू हो जाएगी और भी ज्यादा रिदम में आनी शुरू हो जाएगी। और क्योंकि अब आप बिल्कुल स्थिर होकर बैठे हैं तो आपके स्थिर होने से भी वो और भी ज्यादा रिदम में आने लग जाएगी और लयबद्ध होने लग जाएगी। तो इस प्रकार अब लगभग 30 मिनट तक आपने श्वास को देखने का ध्यान करना है कि आप कुछ नहीं कर रहे हैं, बस श्वास की गति को आते जाते को देख रहे हैं। क्या होगा यदि आप इस प्रकार बार बार श्वास को देखेंगे तो इससे आपका मन एकाग्र हो जाएगा, क्योंकि या तो आप श्वास को देखेंगे या आप विचार करेंगे। जब आप श्वास को देख रहे होंगे तो आपके ध्यान आपके विचारों से हट जाएगा, या अगर आपका मन भटक जाए और विचारों में चले जाए तो फिर आपका श्वास से ध्यान हट जाएगा। यानी कि आप एक टाइम में एक ही कार्य कर पाएँगे, दोनों काम एक साथ नहीं हो सकते। तो जैसे ही आप अपना ध्यान अपनी श्वास पे टिकाएँगे तो इससे आपका ध्यान विचारों से हट जाएगा। और ध्यान का यही उद्देश्य है कि आपका मन, आपका ध्यान आपके विचारों से हटाकर किसी एक बिंदु पर केंद्रित किया जाए। दूसरा इससे लाभ होगा, जब आप अपनी श्वास को इस प्रकार देखेंगे तो आपकी अवेयरनेस बढ़नी शुरू हो जाएगी, और जब आपकी अवेयरनेस बढ़नी शुरू हो जाएगी तो आप वर्तमान में आना शुरू हो जाएँगे। और ध्यान का यही एक पर्पज है कि कैसे आप प्रेजेंट मोमेंट में आए, क्योंकि सांस एक ऐसी क्रिया है जो वर्तमान में हो रही है, तो जब आप अपने मन को सांस पे टिकाएँगे तो आप ऑटोमेटिकली वर्तमान में आ जाएँगे। तो अपनी अवेयरनेस को बढ़ाने के लिए, अपने आप को प्रेजेंट मोमेंट में लाने के लिए, अपने मन को कंसंट्रेट करने के लिए, फोकस करने के लिए, एकाग्र करने के लिए अथवा ध्यान में गहरे जाने के लिए ये विधि बहुत ही उपयोगी है। तो इस प्रकार आपको इसके सारे लाभ मिलते हैं, तो आप इसका अभ्यास करें। मुझे उम्मीद है आपको इससे बहुत लाभ होगा। धन्यवाद।